हेलो दोस्तों, मैं भाविन। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है banknifty and finnifty expiry strategies. तो काफ़ी लोगों को एक्सपायरी में कैसे ट्रेड करें, वॉलेटिलिटी को कैसे हैंडल करें, रिस्क को कैसे मैनेज करें, बहुत से मेरे फ्रेंड्स एंड फॉलोअर लोग मुझे पर्सनल में डीएम करके बता रहे थे कि आपने अभी-अभी यूट्यूब चैनल चालू किया है तो आप एक्सपायरी के बारे में भी एक वीडियो बनाए, आपकी स्ट्रेटेजीज, आप कैसे लॉजिक लगाते हैं, आप अपना साइकोलॉजी कैसे यूज़ करते हैं ट्रेड में। तो अ, मैंने सोचा चलो एक वीडियो बना देते हैं उसके बारे में, जो आप सभी लोगों को बहुत बहुत हेल्पफुल होगा। और मैं ऐसा कह सकता हूँ कि आपने ये सब चीज़ें शायद ही अ, किसी और जगह पे देखी होगी, सुनी होगी। हाँ, मैं मानता हूँ आपने चार्ट्स, पैटर्न्स, यहाँ पे ये ब्रेकआउट किया तो इतना टारगेट आ गया, ये सब आपने सुना होगा। लेकिन जो मैं फॉलो करता हूँ वो है, वो मेनली लॉजिक एंड साइकोलॉजी है। अगर आज के ट्रेड की बात करें तो ओहो, आज तो आप सब ने देखा, बहुत बहुत मज़ा आ गया, क्या एक्सपायरी थी। अ, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरा कल का मैसेज, कल शाम को चार बजे मैंने मेरे दोस्त को बोला था कि नेक्स्ट डे, मतलब आज के दिन, एक्सपायरी के दिन, open gap down and then Nifty C will be doubled. That means के gap down open and then close will be deep green. तो एग्जैक्टली आप देख सकते हो ऐसा ही हुआ। आज सुबह देखे तो करीबन सौ निफ्टी माइनस थी और एंड में जैसा मूव आया लगभग डबल हो गया सब निफ्टी सी। तो ऐसा है कि सब स्ट्रेटेजी, सब लॉजिक मेरा कल से क्लियर था। और बहुत से लोग सुबह सुबह से लेके दोपहर तक सब एनालिस्ट, आई कैन से 95% लोग बेरिश ही थे कि इसने ये सपोर्ट ब्रेक कर दिया, इसने ये ब्रेक कर दिया, तो अब तो नीचे के लेवल सब देने लगे थे। लेकिन तब जाके एक मूव ऐसा आया दोपहर के बाद जो सबको हिला के रख दिया। तो बस मार्केट और ट्रेडिंग में यही चीज़ है कि जहाँ पे सब रिटेलर्स, सब एनालिस्ट, सब लोग एक तरफ जाते हैं, तब जाके ये प्राइस एक्शन होता है। आ, क्योंकि वहाँ पे एक लॉजिक और उस साइकोलॉजी लगा हुआ होता है कि सब बेरिश है तो चलो अब एक बुलिश वाला मूव देते हैं, जैसे सबका एसएल हिट हो जाए और सबका लॉस हो जाए।
आप लोग जो मुझे ट्विटर पे फॉलो करते हैं वो सबको तो आपको पता ही है, मैं लाइव मार्केट में भी इंडिकेशन दे रहा था। भले एक बार मेरा 15 पॉइंट का एसएल हुआ, तब फिर मैं थोड़ी देर के लिए मैं भी मार्केट देखने लगा। मुझे लगा कि अब क्या होता है देख लेते हैं। फिर जब धीरे धीरे बाइंग चालू हुआ तो मैंने ट्विटर पे इंडिकेशन दिया कि I can see some buying side coming, मतलब सी में कुछ बाइंग लग रहा है। तो फिर धीरे धीरे बाइंग अच्छा आने लगा, तो फिर मैंने एक हीरो ज़ीरो वाला कॉल भी दे दिया था। वो मैंने मेरे प्रीमियम चैनल में दिया था, अठारह रुपये पे दिया था, टारगेट थर्टी, फिफ्टी और सेवेंटी था। तो एंड में उसने नाइन्टी फाइव तक का हाई लगाया, जैसा कि आप देख सकते हैं। जो मेरे वीडियो के नए व्यूअर्स हैं उनको अगर ऐसा लाइव क्या बोलते हैं कि लाइव सजेशंस वगैरह चाहिए तो वो मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा ट्विटर आईडी है, मैं लास्ट में भी मेरा ट्विटर आईडी रखूँगा, तो वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल भी लास्ट में आएगी, वहाँ से भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मेनली बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि आ, चलो सब लोग हर एक्सपायरी पे ट्रेड करने के लिए आ, लगे रहते हैं कि चलो आज ट्रेड करना है और आज मेरे तीन गुना करना है, चार गुना करना है। जहाँ पे ये मेंटालिटी आएगा कि मुझे हर एक्सपायरी में जैकपॉट लेना है, जहाँ पे ये मेंटालिटी है वहाँ पे लॉस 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 ही होगा। तो ऐसा कभी माइंड में नहीं रखना है कि आ, मुझे एवरी एक्सपायरी में जैकपॉट चाहिए। और नॉट ओनली एक्सपायरी, कभी भी कोई भी दिन ट्रेडिंग में, optionbuying में, ऑप्शन सेलिंग में कभी भी आप आ, बड़ा टारगेट एवरी डे मत रखें। अगर आप स्लोली स्लोली थोड़ा थोड़ा टारगेट रखेंगे तो ही आप इसमें ओवरऑल प्रॉफिट कमा सकते हैं, वरना ये stockmarket में ट्रेड करने से आप ओवरऑल लॉस में ही रहोगे। दूसरी बात, आप किसी के भी हीरो और ज़ीरो वाले कॉल पे ट्रस्ट ना करें। अगर आप किसी को दो तीन साल से आप किसी को वॉच कर रहे हैं, उसका रिस्क मैनेजमेंट अच्छा है, वो अच्छे कॉल्स देता है, तो उसके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। लेकिन वो भी एक्सपायरी के दिन आपका क्वांटिटी एकदम कम ही होना चाहिए। बहुत से लोगों का मैक्सिमम लॉस मैंने देखा है एक्सपायरी के दिन ही होता है। अगर उसका पाँच छः साल का स्टेटमेंट निकाल के देखो और अगर उससे पूछो, अगर वो सही बताए तो मैं चैलेंज के साथ बोल सकता हूँ कि उसका मैक्सिमम लॉस एक्सपायरी के दिन ही होगा। आप लोगों को पता ही होगा। अगर यस है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि हीरो हीरो ज़ीरो वाला कॉल अगर हीरो बन जाए, ऐसा एक्सपायरी महीने में या दो महीने में एक बार आता है। और ट्रेडर्स का मेंटालिटी ये रहता है कि एवरी एक्सपायरी में उन्हें जैकपॉट चाहिए। और अगर मान लो कि आपने आज एक्सपायरी के दिन ट्रेड किया और आपका दस रुपये वाला कॉल सौ जाने वाला है, चलो आपने दस पे ले लिया, अगर वो सौ जाने वाला होगा तो भी एक्सपायरी के दिन वो मूव ऐसा देगा, दस वाला पहले चालीस जाएगा, फिर वो वोलेटाइल होके फिर सात आठ आएगा, फिर बीस जाएगा, तो नाइन्टी सेवन परसेंट लोग घबरा के एग्ज़िट ही कर देंगे। वो सोचेंगे कि चलो ना मेरे आठ रुपये वाला डबल, दस रुपये वाला मेरा डबल तो हो गया, तो चलो बीस पे निकल जाते हैं। तो ninety five to ninety seven percent लोग वो पूरा मूव नहीं ले पाएंगे। तो ये मेंटालिटी रिटेलर लोगों का रहता है। तो चलो मान लो कि दस रुपये वाला आप लोगों ने चार गुना पैसा किया, चलो चालीस पे बेचा एक एक्सपायरी में, बराबर। तो बाकी की एक्सपायरी में उनका एक लालच रहेगा कि चलो ये एक्सपायरी में मैं जैकपॉट हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो नेक्स्ट एक्सपायरी में वो बीस वाला लेंगे, चालीस वाला लेंगे, वो ज़ीरो करेंगे। उसके बाद की एक्सपायरी आएगी जिसमें वन साइड मूव नहीं आएगा तो वो ज़ीरो करेंगे। ओवरऑल आप अगर देखोगे तो आ, सब आप कैलकुलेट करोगे तो ओवरऑल एक्सपायरी के दिन आप ओवरऑल ज़ीरो ही रहोगे और आपका अकाउंट माइनस में ही रहेगा। मैक्सिमम ट्रेडर्स के साथ ऐसा ही होता है क्योंकि वो लोगों का साइकोलॉजी उसके साथ मैच करता है। आ, सब लोगों को ऐसा लगता होगा कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों हो रहा है। ऐसा ऐसा नहीं है कि वो आपके साथ ही हो रहा है, आपका साइकोलॉजी जो बाकी लोगों के साथ मैच कर रहा है, इसकी वजह से आपको ऐसा लग रहा है। बट हमें ये लॉस करना बंद करना है, स्टॉप करना है। एक्सपायरी के दिन कभी भी लॉस नहीं करना है। तो क्या करेंगे उसके लिए? उसके लिए क्या करना है? उसके लिए आपको करना है पहले कि एवरी एक्सपायरी ट्रेड नहीं करना है, कैसे भी करके अपने ऊपर कंट्रोल करना है। आज मैं कर सकता हूँ कंट्रोल, और बाकी आ, कुछ परसेंट लोग होंगे जो कंट्रोल कर सकते हैं। और सेम डे एक्सपायरी पे तो कभी ट्रेड नहीं ही करना है, चाहे कोई कितना भी बड़ा लालच दे, कितना भी बड़ा टारगेट दे, ट्रेड एक्सपायरी के दिन उसी एक्सपायरी का ट्रेड नहीं करना है। अगर कोई अच्छा मेंटर है, रिस्क रिवॉर्ड देख के अच्छा सा कॉल देता है तो तो अगर आप उनका ट्रेड ले सकते हो, जैसे आ, मेरे ट्विटर फॉलोअर लोगों को और मेरे जो प्रीमियम मेंबर्स हैं उनको पता है कि मैं हीरो ज़ीरो वाला कॉल कभी रेयरली देता हूँ और most of the case eighty percent case बड़ा मूव उसी दिन आता ही है, क्योंकि उसके पीछे एक लॉजिक रहता है कि आज ये मूव आ सकता है। वो किसी भी बुक में या किसी भी चार्ट में कोई डेटा में आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि वो, वो फास्ट प्राइस एक्शन वाला मूव होता है। Then don't fall in any technicals और any fix chart support resistance any datas किसी भी चीज़ को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। अगर आप ये करोगे तो आप ट्रैप होगे, आप जल्दी निकल जाओगे ट्रेड में से। और ऐसा हो सकता है कि आप ट्रेड में एंटर भी ना हुआ हो पाओ, क्योंकि आपको तो सब बेरिश लग रहा होगा या बुलिश लग रहा होगा, कुछ भी होगा, वो आपको ट्रेड में नहीं एंटर होने दे, ऐसा हो सकता है। तो मेरे कहने का मतलब है किसी फिक्स स्ट्रेटेजी पे डिपेंडेंट ना रहे, वही आपको फ़ायदा दे दे देगा। फॉर एग्ज़ाम्पल आज की एक्सपायरी ट्रेड्स के बारे में मैं बताऊँ तो आ, कोई चार्ट, कोई डेटा, कोई इंडिकेशन, कोई कैंडल, कुछ भी बुलिश सिग्नल नहीं दे रहा था कि मार्केट बढ़ेगा, ऐसा मूव आएगा। सब लोग बेरिश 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 थे। और जैसा आपने देखा, मैंने कल ही बोला था कि नेक्स्ट डे मतलब ये एक्सपायरी के दिन गैप डाउन ओपन होगा और गैप अप में अच्छा क्लोज देगा। तो ये चीज़ है बहुत जगह पे आई कैन से इसमें लॉजिक एंड साइकोलॉजी बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। optionbuying में और ट्रेडिंग में, इंट्राडे में ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि ये हंड्रेड परसेंट काम करती है, इसमें भी ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट कभी लॉजिक वर्क नहीं करता है, लेकिन फिर भी सेवेंटी परसेंट तो I can say it works well. One more thing I would like to add is, कभी भी बोरोड मनी या अगर जो पैसे है उसका आपको बहुत ज़रूरत है, वो पैसे से कभी ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ट्रेडिंग में और इंट्राडे में, optionbuying में, ऑप्शन सेलिंग में, कोई भी टाइप के ट्रेडिंग में ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपके मन में अगर डर रहेगा तो एटी परसेंट चांस है, चांसेस है कि आपका ट्रेड लॉस वाला ही रहेगा। एक और चीज़, आपको पूरा कैपिटल और पूरा एक ट्रेड में आपको पूरा कैपिटल लगाना नहीं है, क्योंकि अगर आपको कुछ लॉस हो गया और सडन कुछ क्रैश हो गया तो पूरा कैपिटल साफ़ हो जाएगा। तो रिस्क मैनेजमेंट बहुत बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है ट्रेडिंग में। तो इसका ख़ास ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये ट्रेडिंग तो गहरा कुआँ है, उसमें भी optionbuying और ये एक्सपायरी ट्रेड्स तो बहुत गहरा कुआँ है। पहले लोग वीक में एक बार ट्रैप होते थे थर्सडे को, अभी ये मार्केट वाले लोगों को पता चला कि नहीं नहीं ये थर्सडे में तो अच्छे रिटेलर्स लोग का पैसा पैसा गवा रहा है, मतलब पैसा गवा रहा है, तो एक दिन और ऐड कर दिया, ये finnifty लेके आ गए, तो वीक में दो बार हो गया, ट्यूसडे एंड थर्सडे। तो रिस्क मैनेजमेंट के साथ ट्रेड करिए और ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं और नए वीडियोस बनाता रहूँगा। और मुझे जुड़ने के लिए, मुझे फॉलो करने के लिए, मेरा सजेशंस लेने के लिए अगर आपको कांटेक्ट करना है तो ये सब मेरी कांटेक्ट डिटेल्स है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं कभी भी एवरी टाइम आप लोगों के लिए, रिटेल ट्रेडर्स के लिए, जो स्मॉल ट्रेडर्स है उसके उनके प्रति मेरा यही ट्राई रहेगा, रहेगा कि कोई बड़ा सा बड़ा बड़ा लॉस ना करे, लॉस करना बंद ही कर दे और धीरे धीरे कैसे ट्रेड में से पॉजिटिव ट्रेड करके धीरे धीरे कैसे पैसा कमा सकते हैं, मेरा यही ट्राई है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए आया होगा। और जो नए व्यूअर्स है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और bell icon खास दबाइए तो आपको अपडेट मिलता रहे मेरा। Thank you, wish you all the best and happy trading.